नमस्कार, आप देख रहे हैं आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ। दोस्तों, जब से nagpur ग्रामीण एसपी पद को हर्ष पोद्दार ने संभाला है, उसके बाद से आपराधिक प्रवृत्ति के लोगों के मन में एक भूचाल सी आ गई है। खैर, सूत्र बताते हैं कि हर्ष पोद्दार के काम करने का तरीका बेहद अलग है, जो खास करके आम जनताओं को काफ़ी भा रहा है, क्योंकि पुलिस स्टेशन में जो क्षेत्र के जो जो एरिया है, पुलिस स्टेशन अपना काम कर रहे हैं, पुलिस वाले अपना काम कर रहे हैं, ठीक है, लेकिन इसके बावजूद भी विशेष पुलिस पथक दल यानी कि शॉर्ट फॉर्म में लोग इसे एसपी स्कॉट भी बोलते हैं, जिसके नेतृत्व कर रहे हैं एपीआई अमित पांडे। ये स्कॉट बेहद खतरनाक है, ये कहीं भी पहुंच सकती है। इसके लिए किसी को किसी भी पुलिस के जुडिक्शन में जाने के लिए किसी की परमिशन नहीं लगती। ये nagpur ग्रामीण में कहीं भी जा सकते हैं और हर एक छोटी चीज़ों को direct report to SP Harsh Poddar को ये लोग करते हैं। अगर किसी आपराधिक प्रवृत्ति के लोगों की सेटिंग उसके एरिया में, उसके पुलिस स्टेशन में है भी, पहचान है भी, उसके बाद भी ये एसपी स्कॉट से नहीं बच सकते हैं, क्योंकि ये कहीं भी जाके किसी भी तरीके की कार्रवाई कर लेते हैं। जो भी दो नंबर के काम हो रहे हैं, जो भी इनको गुप्त सूचनों, गुप्त, गुप्तचरों से जो सूचना मिलती है, उस पर ये तुरंत एक्शन करते हैं। हाल फिलहाल में दो दिसंबर को केड़वत थाना क्षेत्र अंतर्गत एक बड़ी कार्रवाई एसपी स्कॉट ने किया। रजनीगंधा हो या फिर जो विभिन्न प्रकार की जो सुगंधित तंबाकू हो, इस संबंधित जितनी भी चीज़ें हैं जो ईजिली लोग अवैध तरीके से अपने पानठेलों पे लोग बेचते हैं, जो प्रदेश में स्वास्थ्य हानिकारक संबंधित को लेकर के पूरी तरह से बैन है, ऐसी चीज़ों को एसपी स्कॉट ने पकड़ा है। साथ में एक मोबाइल और एक फोर व्हीलर भी उन्होंने पकड़ा है। ये सब कुछ का मुद्देमाल लगभग दस लाख पच्चीस हज़ार रुपये बताया जा रहा है। खैर, एसपी स्कॉट की ये कार्रवाई एक ही नहीं है, पिछले कई समय से जब से स्कॉट का निर्माण हुआ है, हर्ष पोद्दार ने किया है, तब से लगातार एक से एक बड़े काम ये स्कॉट कर रही है और जिसकी वजह से लोगों को काफ़ी अच्छा भी लग रहा है कि इस तरीके की कार्रवाई होनी चाहिए। हर्ष पोद्दार के बारे में बताया जाता है कि काफ़ी डाउन टू अर्थ है और लोगों की समस्याएं सुनने में, उनको समाधान करने में किसी के साथ अन्याय ना हो और जिसके साथ अगर अन्याय हुआ है उसे न्याय दिलाने की पूरी कोशिश करते हैं। अ, कुछ ऐसी घटनाएं होती हैं जहां पे, अ, एसपी हर्ष पोद्दार तुरंत बिना समय गवाए वहां पहुंचते हैं और जब पहुंचने के बाद लोगों से बातचीत करते हैं, उन्हें सुनते हैं, समझते हैं, तो लोगों को एक विश्वास जगता है कि एसपी हर्ष पोद्दार आए थे तो एसपी साहब के आने के बाद में हमारे साथ में न्याय होगा। ये उम्मीद हर्ष पोद्दार के जाने से जगती है। खैर, आने वाले समय में हम आपको बताएंगे कि एसपी हर्ष पोद्दार और किस तरीके से काम करते हैं, कर, कर रहे हैं और उनकी जो स्कॉट है, एसपी स्कॉट हो, वो किस तरीके से और भी बड़े कामों को अंजाम देते हैं। खैर, आप हमारे साथ बने रहें, देखते रहें आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ, सिर्फ INBCN NEWS पे। जय हिंद।